यूपी में बदमाशों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। देर रात hardoi में पुलिस की मुठभेड़ कुछ बदमाशों के साथ हुई। दरअसल कुछ बदमाश पेट्रोल पंप के पास शराब पीकर हंगामा कर रहे थे। सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस ने समझाने की कोशिश की, लेकिन इस बीच बदमाशों ने फायरिंग शुरू कर दी और फरार हो गए। इस दौरान फायरिंग में एक पुलिसकर्मी घायल हो गया। घटना के बाद प्रशासन बदमाशों की धरपकड़ में जुट गया है। पुलिस और बदमाशों में मुठभेड़ हुई, जिसमें एक बदमाश पुलिस के हत्थे भी चढ़ गया, लेकिन उसके साथी मौके से भागने में कामयाब हुए। मुठभेड़ में गोली लगने से घायल हुए पुलिसकर्मी और बदमाश को अस्पताल में भर्ती करवाया गया है।
इस सूचना पर तत्काल पुलिस एक्टिवेट हुई और हमने सर्च करके घेराबंदी शुरू की। कौशेंद्र को इलाज के लिए ट्रॉमा सेंटर भेज दिया गया, जहां वो खतरे के बाहर है। और जब वहां मौके पे थोड़ी दूर बघौली थाना क्षेत्र में उस गाड़ी को चेज करके पकड़ा गया, उसमें से कुछ बदमाश निकल के भागे। उनमें से एक को पकड़ने में गोलियां चली, जिसमें हमारे थानाध्यक्ष बघौली भी घायल हुए हैं और बदमाश को भी गोलियां लगी हैं। उनको भी CHC में तुरंत लाया गया है, जहां पूरा उपचार करा के रात उनको अगर आवश्यकता हो तो ट्रॉमा सेंटर भेजा जाएगा और बाकी मुलजिमों की तलाश।
फिलहाल घायल पुलिसकर्मी और बदमाश खतरे से बाहर बताए जा रहे हैं। अब पुलिस फरार बदमाशों की तलाश में जुट गई है। यह घटना बयां करती है कि प्रदेश में बदमाशों को पुलिस का कोई खौफ नहीं है, जिसके चलते बदमाश बेखौफ होकर घूम रहे हैं और परेशानी का सबब भी बन रहे हैं। Bureau report, R9 TV।